नमस्कार दोस्तों, ज्ञान विज्ञान के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की जो हमारी क्लास है वो साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की क्लास है। यहाँ से पक्का 100% हमारी गारंटी है कि आपको एग्जाम से क्वेश्चन फंसेंगे ही फंसेंगे, ठीक है। तो अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सबसे पहले चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि इस तरह की अच्छे कंटेंट और अच्छी वीडियो जो है, अच्छे क्वेश्चन आपको मिल सकें और जो है हमारे इस चैनल के माध्यम से आपको पूरा पूरा बेनिफिट होगा ग्रुप डी और एनटीपीसी के एग्जाम्स में, ठीक है। तो चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि बालकों में अंधता का मुख्य कारण किस चीज़ की कमी है, ठीक है। तो बालकों में जो अंधता का मुख्य कारण है वो विटामिन ए की कमी से हो जाता है। दूसरा एक कार्बोरेटर होता है। कार्बोरेटर किसके अंदर होता है? वो होता है पेट्रोल इंजन इंजन में, यानी कि जितनी भी पेट्रोल की गाड़ी आपको मिलेगी उसके अंदर कार्बोरेटर आपको जरूर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है कि वाष्पन की दर किस पर निर्भर नहीं करती है? जो वाष्पन की दर है वो द्रव के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती। अगला क्वेश्चन है कि ज्वार सबसे ऊंचा कब होता है, ठीक है। जो ज्वार भाटा होता है आपके जो समुद्र के अंदर होता है, ज्वार कब होता है? तो जब समुद्र और चंद्रमा पृथ्वी की और और होते हैं, ठीक है। जब सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी की एक ही ओर होते हैं तब जो है आपका ज्वार सबसे ऊपर होता है, सबसे ऊंचा होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि एक समतल दर्पण पर आपतित किरण 60 डिग्री का कोण बनाती है तो परावर्तन कोण होगा, ठीक है। आपको बताना है कि जब एक आपतित किरण 60 डिग्री का कोण बनाती है तो परावर्तन कोण कितना होगा, तो वो होगा 30 डिग्री। ध्वनि का वेग निर्भर करता है, तो ध्वनि का वेग किस पर निर्भर करता है? आपकी तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है कि पानी और चौक यानी कि खड़िया के मिश्रण को पृथक किया जाता है, तो वो किसके द्वारा पृथक किया जाता है? आपके वाष्पन के द्वारा, ठीक है। जो चौक और पानी है उसके मिश्रण को अगर अलग करना है आपको तो वो वाष्पन की प्रक्रिया के द्वारा आप अलग कर सकते हैं। परमाणु में प्रोटॉन होते हैं, जो प्रोटॉन होते हैं वो किसके अंदर होते हैं? नाभिक के भीतर होते हैं। परमाणु में प्रोटॉन नाभिक के भीतर होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि परमाणु के नाभिक में उपस्थित होता है, तो परमाणु के जो नाभिक हैं उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं। अगला क्वेश्चन है जंग यानी कि रस्ट, उदाहरण है किस चीज़ का? जो जंग है वो आपको बताना है किसका है, यौगिक का है, मिश्रण का है, तत्व का है, तो ये किस चीज़ का है? यौगिक का है, ठीक है। यौगिक का जो है आपका जंग जो है उदाहरण है। जल का रासायनिक सूत्र, ये देखिए एच टू ओ है, ठीक है। आपका जो है एच ओ गलत है, रासायनिक सूत्र क्या होता है जल का? एच टू ओ होता है। द्रव बूंद की संकुचन और कम से कम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण है, तो वो पृष्ठ तनाव, ठीक है। जो संकुचन और कम से कम क्षेत्र घेरने की जो प्रवृत्ति है, तो जो बूंद की, जो द्रव बूंद की है, तो वो पृष्ठ तनाव के कारण है। अगला है विटामिन ए और संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन और जो आपका सी है वो नींबू और संतरे में पाया जाता है। इसके अलावा खट्टे पदार्थ जितने भी होते हैं आपके खट्टी चीज़ों में, वो आपका विटामिन सी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है मानव शरीर का कौन सा भाग संधि सोंध गठिया से प्रभावित होता है? जो गठिया होती है आपकी गठिया बाई आपने सुना भी होगा, तो वो जोड़ में होती है, ठीक है, जोड़ों में होती है गठिया बाई।
अगला क्वेश्चन है कि गर्मी में सफ़ेद कपड़े गहरे रंग के कपड़ों से अधिक आरामदेह होते हैं। तो इसका कारण क्या है कि गर्मी में जो है सफ़ेद कपड़े आपके आरामदायक होते हैं, जो दूसरे कपड़े हैं आपके जैसे लाल, हरा, नीला, उनके मुकाबले। क्योंकि सफ़ेद कपड़े जो है देखिए, क्योंकि सफ़ेद कपड़े गहरे रंग के कपड़ों से कम ऊष्मा का अवशोषण करते हैं, यानी कि जो ऊष्मा को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता है वो किसमें, गर्मी के दिनों में किसमें है, जो आपका श्वेत कपड़ा है उसमें ऐसी जो ऊष्मा को अवशोषण करने की शक्ति है वो कम होती है। अगला क्वेश्चन है, मेघ गर्जन की ध्वनि सुनाई देने से पहले बिजली की चमक दिखाई देती है, यानी कि जब तक आपको वो ध्वनि जैसे बिजली कड़कती है तो पहले आपको बिजली कड़कती हुई दिखाई देती है, उसके बाद आपको सुनाई देता ही देती है ध्वनि। तो उसका कारण क्या है, क्योंकि प्रकाश देखिए, प्रकाश क्या होता है, ध्वनि की अधिक तीव्र गति से चलती है, ठीक है, प्रकाश जो है आपका ध्वनि से ज़्यादा स्पीड से चलता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि भू संरक्षण को नियंत्रित कर सकता है। भू संरक्षण को नियंत्रित कौन कर सकता है, तो वृक्षारोपण द्वारा, ठीक है, भू संरक्षण किसके द्वारा, वृक्षारोपण के द्वारा नियंत्रित हो सकते हैं। कोयले के जलने से बनती है, यानी कि अगर कोयला जलता है तो कौन सी गैस निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड। कोयले के जलने से आपकी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। अगला क्वेश्चन है कि वायु की संघटक गैसें सामान्यतः होती हैं। वायु की जो संघटक गैसें हैं वो कौन सी होती हैं, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि हरे पौधे हमारे लिए उपयोगी होते हैं क्योंकि वे क्यों होते हैं पौधे हमारे लिए, ठीक है, हरे पौधे हमारे लिए उपयोगी क्यों होते हैं, क्योंकि वे दिन के समय ऑक्सीजन छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड का उपभोग करते हैं, यानी कि जो पेड़ पौधे होते हैं वे दिन के समय कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंखा करने से शरीर में ठंडा की अनुभव अनुभूमि क्यों उत्पन्न होती है? जैसे आप जो है फैन चलाते हैं तो उसके बाद जो है शरीर में ठंडक महसूस क्यों होती है? उसका कारण है कि शरीर पर आर्द्रता के वाष्पन के कारण ठंडी अनुभव होती है, ठीक है, शरीर पर आर्द्रता के वाष्पन के कारण ठंडी अनुभव होती है। अगला क्वेश्चन है, बर्फ पर बर्फ जल पर तैरती है। बर्फ जल पर तैरती है, इसका कारण बताना है आपको, ऐसा क्यों बर्फ जो है जल पर क्यों तैरती है? क्योंकि यह जल से हल्की होती है, ठीक है, इसलिए तैरती है क्योंकि यह जल से हल्की होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, पारे को जब एक बर्तन में रखा जाता है तो मैनीमिक्स होता है, वो कैसा होता है? उत्तल होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, वर्षा की बूंद गोलाकार होती है। वर्षा की बूंद गोलाकार होती है किसके कारण? सतही तनाव के कारण, ठीक है। वर्षा की जो बूंद गोल गोलाकार होती है वो सतही तनाव के कारण होती है। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट, बिल्कुल most important, railway group D में 10 से 15 बार पूछा गया होगा क्वेश्चन, ठीक है, लुइस पाश्चर, ठीक है। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुइस पाश्चर ने। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के परिमाण में वृद्धि के कारण होती है, ठीक है। वायुमंडल में कार्बन जो डाइऑक्साइड है के परिमाण में वृद्धि किसके कारण होती है? ताप में वृद्धि के कारण कार्बन डाइऑक्साइड के परिणाम परिमाण में वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन है, एक आवर्तिक गति, एक आवर्तिक गति से घूमने वाली चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन किसमें मापी जाती है? स्ट्रो, स्ट्रेबोस्कोप में, ठीक है। जो है आपकी एक आवर्ती है जो घूमती है वो चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन किसमें मापी जाती है? स्ट्रो, स्ट्रोबोस्कोप में। जब बर्फ़ का टुकड़ा पिघलेगा तो पानी का स्तर कैसा होगा? आपका बताना है आपको, बढ़ेगा, कम होगा या अपरिवर्तित रहेगा। जब बर्फ़ का टुकड़ा पिघलेगा तो पानी का स्तर ऐसा का ऐसे ही रहेगा। मान लीजिए एक गिलास है, उसमें आपने पानी डाला, ऐसे पानी भरा हुआ है इसमें, और इसमें आपने एक बर्फ़ का टुकड़ा छोड़ दिया, ठीक है, बर्फ़ का टुकड़ा इसमें डाल दिया, तो फिर जो है पानी का स्तर क्या होगा? ऐसा का ऐसा ही रहेगा, सेम रहेगा। डाइन इकाई है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, डाइन इकाई है तो किसकी? बल की है। बल की जो है इकाई डाइन है। एड्स, एड्स फैलता है तो वो गलत यौन संबंध से, ठीक है, एड्स जो है आपका वो गलत यौन संबंध से फैलता है। सोलर सेल बदल, सोलर सेल बदलता है सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। आरडीएक्स क्या है? आरडीएक्स एक विस्फोटक है, ठीक है, आरडीएक्स है एक विस्फोटक। समुद्री जल में साधारण नमक की प्रतिशत क्या है? एक समुद्री जल में जो साधारण नमक है वो कितने प्रतिशत मात्रा में होता है? तो 10% मात्रा में होता है, ठीक है। आज तक हम ये जो है क्वेश्चन यहीं पर रखेंगे, उसके बाद अगले क्वेश्चन जो है हम सुबह को आपको या फिर जो है कल जो है हम आपके लिए इस तरीके के और क्वेश्चन आपके लिए लेकर के आएंगे। हमारी पूरी वीडियोज़ आप देखते रहिएगा, यहाँ से आपका एक भी क्वेश्चन ग्रुप डी में नहीं छूटेगा, ये पक्का हमारा वादा है। आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दीजिएगा, साइंस का एक भी प्रश्न आपका यहाँ से नहीं छूटेगा, ठीक है। तो चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।